Friends Shantanu, welcome to Santanu birds care. Friends, आज हम लोग बात करेंगे गुड बैक्टीरिया के ऊपर या हेल्दी बैक्टीरिया बर्ड्स के शरीर में होना चाहिए, आपके शरीर में, बर्ड्स के शरीर में, दुनिया के कोई भी एनिमल्स के शरीर में होना चाहिए, जो आपको खाने को सही तरीके से पचाने में, आपका इम्यून सिस्टम को सही रखने के लिए, मतलब रोग प्रतिरोध क्षमता को सही स्टेबल रखने के लिए आपको मदद करते हैं या आपके बर्ड्स को मदद करते हैं। इन दिनों जो कुछ भी हो रहा है ना, सही से अगर आप फोकस करो तो आपका बर्ड्स का इम्यून सिस्टम सही नहीं है, एकदम ही सही नहीं है। नहीं तो अगर इम्यून सिस्टम सही होता तो उसका डाइजेशन पावर सही होता, कि ये वाइस वर्सा भी है, क्योंकि डाइजेशन पावर सही नहीं है इसलिए इम्यून सिस्टम भी सही नहीं है। सो इसको कैसे हम लोग ठीक करें, क्या-क्या उपाय है, ये सारे चीज़ इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। <laughs> देखिए, गुड बैक्टीरिया शरीर में होता है जो आपको शरीर को प्रोटेक्ट करते हैं, आपका रोग प्रतिरोध क्षमता बर्ड्स का बढ़ाते रहते हैं। क्योंकि मैंने बहुत सारे वीडियो में एक बात बोला था, जो अभी जो हम वीडियो बना रहे हैं, आप सुन रहे हो बैठ के या रास्ता चलते राह चलते हुए भी देख रहे हो हेडफोन लगा के, तो हम लोग ये जो कुछ प्रॉब्लम महसूस नहीं कर पा रहे उसका एक ही वजह है, हम लोगों का शरीर का अभी का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है, तभी जाके भीतर में तो लड़ाई, बैक्टीरिया वायरस का लड़ाई चल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं हम लोग शरीर में या बर्ड्स के शरीर में जो इम्यून सिस्टम है वो जीत जा रहा है, तो हम लोगों को पता नहीं लगता है। अगर वो हार जाता है तो हम लोगों को बुखार होते हैं, सर्दी जुकाम होता है, पेट खराब होता है, डायरिया जैसे, इंडाइजेशन जैसे प्रॉब्लम चलते रहते हैं। तो सही से देखा जाए, आपको एक चीज़ को सही करना पड़ेगा तो बाकी चीज़ों भी सही हो जाएगा। वो क्या है, आपका बर्ड्स का डाइजेशन सिस्टम। क्योंकि डाइजेशन अगर सही है, नेचुरली जो आप खाना प्रोवाइड करते हैं, जैसे मान लीजिए हम, हम मेरे सेटअप पे 365 डेज सॉफ्ट फूड चलता रहता है। ये सॉफ्ट फूड के भीतर बहुत किस्म का सॉफ्ट फूड होने लगते हैं। एक फूड हो गया, चिकन फूड हो गया, सोक फूड हो गया, दाल स्प्राउट फूड हो गया, या आपका जो कुछ भी है सॉफ्ट फूड में हम लोग प्रोवाइड करते हैं। हर बर्ड्स को सही तरीके से सही परसेंटेज में प्रोवाइड करने से क्या होता है, बॉडी में डाइजेशन पावर के साथ साथ इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग होने लगते हैं। और इम्यूनिटी स्ट्रांग है तो कुछ भी फ्लैक्चुएशन होता है वेदर का, कुछ भी इधर उधर होता है तो शरीर संभाल लेते हैं। नहीं तो क्योंकि भर के कॉल आता है, दादा डायरिया का प्रॉब्लम, दादा ठंड लग चुका है। देखिए अभी गर्मी का मौसम, मतलब पॉक्स का सही सीजन आया भी नहीं है, मतलब सही से, मतलब सही सही टाइम पे अगर आएगा तो उस टाइम पे क्या होगा, मैं ये मेरा सोच है। फिर भी लोग कॉल कर रहे हैं, दादा ये जो सिम्टम एविडेंस भेज रहे हैं वीडियो या फोटो, वो पॉक्स है। तो कैसे हो पा रहा है? पॉक्स तो दो तरफ होते हैं, मतलब दो किस्म का होता है। एक पैरासाइट पॉक्स जो मच्छर उसको कैरी, मतलब कैरी करके बर्ड्स के शरीर में प्रोवाइड करते हैं, मतलब वो इंजेक्ट करने के बाद चले जाते हैं। और एक होता है वायरल पॉक्स, ये वायरल पॉक्स के वजह से ज़्यादातर हो रहा है। तो यहाँ पे भी आपका बर्ड्स का इम्यून सिस्टम सही नहीं है।
हम लोग के भीतर में एक सोच चलता रहता है जो मैं कर रही हूँ वो सही है, लेकिन वो साइंटिफिकली कितना सही है उसको देखिए। आप जो खाना प्रोवाइड कर रहे हो साइंटिफिकली कितना, क्योंकि साइंस के अलावा क्या है, क्या लॉजिक और साइंस के अलावा है क्या? अचानक से कुछ चीज़ नहीं होता है, अचानक से शरीर ख़राब भी नहीं होता है, अचानक से शरीर ठीक भी नहीं होता है। दोनों <clears throat> सिचुएशन पे एक साइंटिफिक लॉजिकल एक्सप्लेनेशन है, तो आपको उस साइंटिफिक लॉजिकल एक्सप्लेनेशन को पकड़ना पड़ेगा <clears throat> तभी जाके आप परिस्थिति को बदल पाओगे, नहीं तो नहीं कर पाओगे। हमेशा आपको, जैसे कल का वीडियो में मैंने आप लोगों को देख, मतलब आप लोगों ने सुना, जब फ़ोटो भेजते भेजते थक जाओगे, मैं आपको उस पोर्शन में मतलब जो सिचुएशन है उसी के हिसाब से दवाई बताऊंगा। कुछ दिन के लिए सही होगा, लेकिन लॉन्ग टाइम के लिए आपका बर्ड्स कभी प्रॉब्लम फ्री ज़िंदगी जी नहीं पाएंगे। ब्रीडिंग तो, तो बात ही छोड़िए। इसीलिए अगर आप सही से खाना नहीं प्रोवाइड कर पा रहे हो, फर्स्ट तो है देखिए बर्ड्स घर में एनिमल्स है तो उसका एक उसके लिए आपको टाइम निकालना पड़ेगा। और टाइम जब निकल पाओगे ना तभी जाके चीज़ें आप बदल पाओगे, नहीं तो बड़ा हो छोटा सेटअप हो बड़ा सेटअप हो उसमें फ़र्क नहीं है। फ़र्क ये है आपका बर्ड्स आपके सेटअप में हंसी खुशी जी रहा है या प्रॉब्लम में जी रहा है, तो इसमें बहुत ही ध्यान लगाना। <clears throat> प्रोबायोटिक को कैसे हम लोग सही करें, जिसको हम लोग अभी अभी बोला, जो गुड बैक्टीरिया, सही बैक्टीरिया, हेल्दी बैक्टीरिया या आपका फ्रेंडली बैक्टीरिया बर्ड्स के शरीर में। बर्ड्स के शरीर में छः किस्म का प्रोबायोटिक मिलता है, उनमें से ह्यूमन के भीतर मैच करते हैं लैक्टोबैसिलस बोल के एक प्रोबायोटिक है जो ह्यूमन बॉडी में भी है, जो सिर्फ वो इम्यून सिस्टम को बढ़ाते नहीं है, मतलब सही नहीं करते हैं, उसके साथ साथ डाइजेशन को भी सही पचाने में इंटेस्टाइन में मदद करते हैं। तो हम लोग इसको सही रखने के लिए क्या-क्या चीज़ें अपना सकते हैं। नंबर वन, अब दही का पानी प्रोवाइड कर सकते हो, खट्टा दही, उसका जो पानी निकलता है ना, देखिए दही रखने से एक पानी ऊपर ऊपर पानी निकल जाते हैं, वो पानी नहीं तो पानी नहीं निकल रहा है बहुत सारा, मान लीजिए एक लीटर पानी में जो पानी आपको दही का पानी मिलाना पड़ेगा वो अगर ना हो तो खट्टा दही डायरेक्ट, क्योंकि खट्टा दही में बहुत अच्छा गुड और हेल्दी बैक्टीरिया होता है, इसीलिए कभी-कभी देखिएगा दही मतलब हर किसी को सहन नहीं होता है, लेकिन खट्टा दही बर्ड्स के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये बर्ड्स को इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए या डाइजेशन सिस्टम को भी इम्प्रूव करने के लिए बहुत मदद करते हैं। अभी तो गर्मी का सीज़न आहिस्ता आहिस्ता घुस रहा है। देखिए हम लोग जिस क्लाइमेट में रह रहे हैं ना, वेस्ट बंगाल हो या ऐसे हो, अब लोगों के उधर हम लोग एशिया कंट्रीज़ में जो कुछ भी है, जैसे पाकिस्तान या बांग्लादेश, कुछ भी आप जहाँ से भी देख रहे हो, हम लोगों का ठंडा कम गर्मी ज़्यादा है जो क्लाइमेट है। हाँ, कभी-कभी ज़्यादा पड़ जाता है ठंडा, लेकिन सही देखो तो गर्मी का मौसम ज़्यादा है इधर। तो देखा जाए तो आप सप्ताह में एक बार करके दही का पानी, हम नेचुरल अब फास्ट बता रहे हैं, एक लीटर पानी में कितना क्वांटिटी में आपको दही मिलाना पड़ेगा वो हमको व्हाट्सएप में पूछ लेना, नंबर वन। दूसरा है ये, अब नेचुरल <coughs> <coughs> सॉरी गर्मी का मौसम पे एलोवेरा का पानी भी प्रोवाइड कर सकते हो, जो नेचुरल प्रोबायोटिक और एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटीफंगल है। आप नीम का पानी प्रोवाइड कीजिए, उसमें भी बहुत फ़ायदा है। ये प्रोबायोटिक का भी काम करता है, एंटीबायोटिक का भी काम करता है। आप तुलसी का पानी प्रोवाइड कीजिए, आप अदरक का पानी, इतने सारे प्रोबायोटिक चीज़ें हैं नेचुरल में। और सबसे बड़ा चीज़, आपका बर्ड्स अगर खाना पीना सही इंटैक्ट कर रहे हैं और खाना को पचा पा रहे हैं, मतलब सड़ नहीं रहे हैं, पच रहे हैं, तो उससे जो इंटेस्टाइन से माध्यम से जो खाना शोषित हो, मतलब न्यूट्रिशन शोषित होगा, बहुत काम पे आएगा आपका इम्यूनिटी को स्टेबल रखने में। अगर ये नहीं कर पा रहे हो तो आपको बीच बीच में ये सारे पानी का अभ्यास करना पड़ेगा या प्रोवाइड करना पड़ेगा। फिर मैं आ रही हूँ एलोपैथिक में। एलोपैथिक में बहुत सारे हेल्दी बैक्टीरिया मिलता है जिसको नाम है प्रोबायोटिक्स। जैसे मैंने बहुत बार इस प्रोबायोटिक को दिखाया, ये डेरोलैक है और इसमें बिलियन प्रोबायोटिक है, मतलब बिलियन गुड बैक्टीरिया और लैक्टोबैसिलस भी है और भी जो कुछ भी है बर्ड्स के शरीर में। जैसे मैंने बोला छः किस्म का प्रोबायोटिक में सॉरी हाँ प्रोबायोटिक गुड बैक्टीरिया, हेल्दी या फ्रेंडली बैक्टीरिया मिलता है। उनमें से दो बैक्टीरिया या तीन बैक्टीरिया ह्यूमन के साथ मैच करते हैं। ज़्यादातर लैक्टोबैसिलस का नाम लिया जाता है क्योंकि बहुत ही पॉपुलर गुड बैक्टीरिया ही है, ह्यूमन के लिए भी, कोई एनिमल के लिए भी और बर्ड्स के लिए भी। तो डेरोलैक, ये है डेरोलैक, इसको भी आपको यूज़ कर, आप सॉफ्ट फूड में यूज़ करो, ये नहीं तो पानी में यूज़ करो। या अगर आप अच्छा आपका बेबी बर्ड्स में कुछ प्रॉब्लम है उसका प्रोबायोटिक हाई करना चाहते हो तो हैंड फीड के साथ भी यूज़ कर सकते हो। हालांकि ए नाइनटीन ये सारे हैंड फीड में ऑलरेडी प्रोबायोटिक होता है, ठीक है, लेकिन अगर आप कोई मान लीजिए घर का बनाया हुआ चीज़ों से आप यूज़ कर रहे हो तो प्रोबायोटिक आपको ज़रूर यूज़ करना पड़ेगा बाकी सप्लीमेंट के साथ। देन आप डेरो विफिलैक यूज़ करा, विजिलैक, और ह्यूमन में और भी बहुत सारे अच्छा अच्छा गुड बैक्टीरिया है जो उसको टैबलेट फॉर्मेशन में या कैप्सूल फॉर्मेशन में मिलता है, तो आपको टाइम टू टाइम उसको बदलते रहना चाहिए। नहीं तो ये भी एक एलोपैथिक प्रॉब्लम है, सॉरी सॉल्यूशन है, जो इसका भी लॉन्ग टाइम आप यूज़ नहीं कर सकते हो, थोड़ा सा टाइम के बाद बदलना पड़ता है। कोई ब्रांड को बदलना पड़ता है, प्रोबायोटिक तो सेम रहेगा, ब्रांड को बदलिए क्योंकि सभी का जो कॉम्पोजिशन अलग अलग होता है। होम्योपैथिकली अगर हम लोग सोचें तो इसमें भी बहुत अच्छा अच्छा गुड हेल्थ टॉनिक होता है जिसमें प्रोबायोटिक आपको मिल जाएगा। जैसे अल्फा अल्फा मदर या अल्फा अल्फा टॉनिक, टॉनिक को यूज़ कर रहे हो, जैसे जेंसिंग लिखा हुआ है एस बी एल का, या अल्फा जेलसिंग जो है उसमें जेंसिंग, जिसके बाद एविना सटाइवा, कैल्शियम, बहुत सारी चीज़ें हैं, तभी जाके अल्फा टॉनिक बनता है। या अल्फा मदर, एविना सटाइवा मदर, जिनसिंग मादर, जिनसिंग थोड़ा सा कॉस्ट पड़ जाता है, थर्टी एम एल का ही दाम है दो सौ अस्सी रुपया। अब मान लीजिए सौ एम एल ऐसे खरीदो तो थोड़ा सा कॉस्ट, लेकिन बहुत ज़बरदस्त। इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक शॉर्ट फॉर्मेशन में आ, नहीं लॉन्ग फॉर्मेशन में OUR SURROUNDING LIFE SANTANU में शनिवार को वीडियो बनाया था, जिनसिंग मादर कितना बेनिफिट होता है बर्ड्स के लिए, ह्यूमन के लिए तो है ही, लेकिन बर्ड्स के लिए भी। उसके साथ दामियाना भी यूज़ कर सकते हो। तो ये सारे प्रोबायोटिक के हिसाब से मैं आपको, अगर मेरे हिसाब से सोचो तो मैं तीन प्रोबायोटिक का होम्योपैथिक में नाम लूँगा, जो सिर्फ प्रोबायोटिक नहीं है, वो एक हेल्थ टॉनिक है, मतलब सर से लेके पैर तक एक टॉनिक है। चाहे वो नर्वस सिस्टम हो, डाइजेशन सिस्टम हो, इम्यून सिस्टम हो, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो, कुछ भी हो, उसमें काम करते हैं। वो ये है alpha alpha mother, Avena sativa mother और जेंसिंग मादर, जो बहुत बढ़िया है। एक साथ में मिला के यूज़ कर देना, किसी एक को यूज़ करो, सही डोजेज और सही ड्यूरेशन में यूज़ करो। आपका बर्ड्स का पहले तो इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करो, नहीं तो ये थोड़ा सा फ्लैक्चुएट, अभी ठंडी के मौसम से गर्मी की ओर जा रहे हैं हम लोग, मतलब सीज़न बदल रहा है, तो देखिएगा फेदर फुला के बैठ जाएगा, आंखों में लव बर्ड्स होगा या कोई भी आंखों में पानी आ जाएगा, आई इन्फेक्शन या कॉन्जक्टिवाइटिस, यहाँ तक पॉक्स भी हो सकता है। उसके साथ साथ इंडाइजेशन प्रॉब्लम तो फ्लैक्चुएशन होगा ही होगा, उसके साथ डायरिया दस्त ऐसे तो लगेगा, बुखार भी आ सकता है। तो इसको स्ट्रॉन्ग करोगे तो ये सारे प्रॉब्लम से हम लोगों को छुटकारा आहिस्ता आहिस्ता मिलेगा। देखिए खाना अगर फिर बोल रही हूँ सही प्रोवाइड कर रहे हो तो डरने का कोई बात नहीं है, आप हाथों हाथ पता लग जाएगा। जैसे देखिए मैं जिससे मतलब जैसे मेरा सिस्टम चलता रहता है होता है, लेकिन आप लोग जैसे प्रॉब्लम नहीं होता है। जो देखिए शरीर है तो बीमारी आएगा, वायरस बैक्टीरिया का इफेक्ट आएगा, लेकिन अगर आपका सेटअप में आपका फोकस नहीं है, एक बड़ा सेटअप है लेकिन आप जैसे मैंने कल का वीडियो आप लोगों ने सुना, टाइम दीजिए, बर्ड्स को ऑब्जर्वेशन में रखिए, नहीं तो ये सिलसिला आपको चलता रहेगा, आप डिमोटिवेट हो जाओगे। बर्ड्स, ये बर्ड्स में प्रॉब्लम नहीं है, हम लोगों रखने का तरीका, खाना प्रोवाइड करने का तरीका, खाना मिक्सिंग करने का तरीका, खाना प्रोवाइड करने के बाद कितना टाइम रहना रखना चाहिए, पानी को कितना टाइम बदलना चाहिए, साफ सफाई में कितना ध्यान देना चाहिए, ये सारे चीज़ भी सीखना पड़ेगा बर्ड्स के साथ, तभी जाके आप अच्छा सक्सेसफुली रन कर सकते हो, आगे जा सकते हो, नहीं तो आपका सेटअप आगे नहीं जा सकते। इसीलिए प्रोबायोटिक के ऊपर ध्यान दीजिए, गुड बैक्टीरिया के ऊपर ध्यान दीजिए। तीनों माध्यम से बताया, नेचुरली, होम्योपैथिकली, एलोपैथिकली। आपको जो मर्जी, जो आपको सही लगे उसको अपनाइए, अपने बर्ड्स को इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कीजिए। तो इतना ही बोलना था आज, इतना ही। फिर मिलेंगे दूसरे कोई टॉपिक के ऊपर, अच्छा टॉपिक जो आपको बहुत फ़ायदा देगा। नमस्कार।